Suhana Khan, जो जोया अख्तर की फिल्म द आर्चीज के साथ bollywood में अपनी बड़ी शुरुआत करने के लिए पूरी तरह तैयार हैं, ने हाल ही में एक बातचीत में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में अपनी शादी की साड़ी को दोबारा पहनने के लिए आलिया भट्ट के प्रति अपनी प्रशंसा व्यक्त की। पर्यावरण की रक्षा में युवाओं की भूमिका के बारे में पूछे जाने पर Suhana Khan ने भट्ट की अपनी पोशाक को दोहराने की पहल को याद करते हुए टिकाऊ फैशन के बारे में बात की। उन्होंने कहा, हाल ही में आलिया ने राष्ट्रीय पुरस्कारों के लिए फिर से अपनी शादी की साड़ी पहनी थी और मुझे लगता है कि एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसके पास एक मंच है, जिसका प्रभाव है, मुझे लगा कि यह अविश्वसनीय और एक बहुत जरूरी संदेश था। उन्होंने आगे जोर देकर कहा, और अगर आलिया भट्ट अपनी शादी की साड़ी दोबारा पहन सकती है तो हम भी किसी पार्टी के लिए एक आउटफिट दोबारा पहन सकते हैं। बता दें, Suhana Khan की आने वाली फिल्म एक पुराने जमाने की ड्रामा है जो पर्यावरण की रक्षा करने की कोशिश कर रहे आर्ची और उसके दोस्तों पर केंद्रित है। अक्टूबर में आयोजित उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह में राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता आलिया भट्ट को देखना एक अद्भुत दृश्य था। हालांकि जो बात उन्हें विशेष बनाती थी वह यह थी कि उन्होंने राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू से राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने के लिए अपनी शादी की साड़ी पहनी थी। जैसा कि प्रशंसकों को आश्चर्य हुआ कि अभिनेत्री ने एक पोशाक को दोहराया क्यों, आलिया भट्ट ने एक नोट लिखा जिसमें उनकी शादी की साड़ी पहनने के पीछे की सोच का खुलासा किया गया। कार्यक्रम से अपनी एक तस्वीर साझा करते हुए आलिया भट्ट ने लिखा, एक विशेष दिन के लिए एक विशेष पोशाक की आवश्यकता होती है और कभी-कभी वह पोशाक पहले से ही मौजूद होती है। जो एक बार विशेष होता है वह फिर से विशेष हो सकता है और फिर से।